हेलो फ्रेंड्स मैं अनामिका मेरे कीचिन में आप से भी का श्वागत है फ्रेंड्स आज मैं दीवाली एक स्पेसल मावा पेंडा की रेश्पी लेकर आए हूँ इसे घर पे बनाना कितना आशान है और मैं आज आपको बताने रहा ले हूँ तो चलिए फटाफट बनाना शु पेंडा के लिए हमने गैस पे एक कडाही ले लिया है कडाही में हम डालेंगे तो यह full cream दूद है हम इसे तेज फ्रेम पे उबाल आने तक पकाएंगे चलाते हुए तो फ्रेम साथ देख सकते हैं अपने दूद में उबाल आने लगा है हमें इस एश टेज पे एक चम्मच की मजद से दूद को चलाते रहना है और चलाते हुए इसे हम गाढ़ा करेंगे याने की पेंडा बनाने के लिए हम इसे होया कारूप देंगे तो यह तगी समभव है जब हम इसे चलाते हुए किनाडे से ऐसे इसका cream खुरचते हुए और medium flame पे गाढ़ा करेंगे टाइम तो लगता है पर इसका पेंडा बड़ा ही स्वादिष्ट होता है तो चलिए हम इसे चलाते हुए गाढ़ा करके आपको दिखाते हैं हमने दूद को आधा गाढ़ा तक चलाया है दूद की quantity आधा से भी कम हो चुकी है पर हमें इसे और ही गाढ़ा करना है तो आप देख लिजे हम कैसे इसे किनारे किनारे से एस पेट्वला से ख्रीम को इकठा करके भीच में ला रहे हैं और इसे चलाते जा रहे हैं पेरा बनाना बहुत ही आचान है और ये शुद पेरा बनकर तयार होता है पूरा मेहनत करें तो अपने बच्चों के लिए गनटे शुद पेडा हम बना सकते हैं ऐसे चलाते हुए हमें दूद को और 15-20 मिनट तर चलाना है फिर तो पेडा अपना बंदे राइट तयार हो जाएगा देख सकते हैं हमें 10 मिनट तक और बूद कुपाड़ा किया तो सक्कर आप अपने टेश्ट के कॉड़िंग डालिए ज्यादा मीठा पसंद है तो आधा आधा सक्कर भी डाल सकते हैं यानि की 200 ग्राम मावा में 200 ग्राम सक्कर डाल सकते हैं चक्र डालने के बाद जब चक्र मेल्क होता है तो मावा अपना थोड़ा सा पतला हो जाता है तो इसे हम 10 मिनट तक और मेडियम फ्रेम पे पका लेंगे फिर अपना ये फ्रेंडा बनाने वाला शेप में हो जाएगा यानि कि जो फोम में आ जाएगा तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं अपनी खोया जो है एकड़ा ही छोड़ने लगा है हम फ्रेंड को आफ कर लेंगे और इसे रूम टंप्रेचर पे ठंधा करके फिर आपको पेरा बना के दिखाएंगे मावा अपना ठंधा हो गया है रूम टंप्रेचर पे हमने प्लेट में इसी के लिए निकाला था अब हम पेंडा बनाएंगे तो इसमें से जितना बड़ा आपको पेंडा बनाना है उतना बड़ा मावा ले ले लीजिए हधेली पे इसे गोल कर लीजिए और एक अंगुठे कि मदדי की मदद से इसे हम प्रेस कर देंगी तो फ्रेंस आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया होम मेंड पेंडा बनके तयार हुई हैं पेंडा के लिए हमें न होटल जाना ना हलवाई के आहान जाना घर पे बिल्कुल सुद्ध पेरा हम बना के तयार कर लिए हैं तो चलिए आप भी अपने घड़ पे सुद्ध पेरा तयार कीजिए, अपने फ्रेंड को खिलाइए, अपने बच्चों को खिलाइए, मा लक्षमी का पूजा कीजिए, अगर अच्छी लगे तो मेरे सैनल को लाइक केजिए, सब्सक्राइब केजिए, सेयर केजिए, कॉमेंट करना मत धन्यवाद